C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग एक।
Audiobook Apni Zaban छठी जमात के लिए।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग एक का सोलहवां सबक।
सबक नंबर सोलह। ओ Subh KE Sitare. नज्म निगार अख्तर शीरानी। सफ़ा नंबर एक सौ तीन।
जलवा दिखा रहा है, किरणें लुटा रहा है, क्या जी लुभा रहा है, ओ Subh KE Sitare. महफिल तेरी कहाँ है, मंजिल तेरी कहाँ है, किस सिमत जा रहा है, ओ Subh KE Sitare. सारे जहां के ऊपर, इस आसमां के ऊपर, क्यों झिलमिला रहा है, ओ Subh KE Sitare.
सफ़ा नंबर एक सौ चार।
किसका खतर है तुझको, हाँ किसका डर है तुझको, क्या सूरज आ रहा है, ओ Subh KE Sitare. दम भर का ये समा है, तू इसका मेहमां है, क्यों मुस्कुरा रहा है, ओ Subh KE Sitare. खामोश है ज़माना, बेहोश है ज़माना, लेकिन तू गा रहा है, ओ Subh KE Sitare. चुपचाप सो रहा हूँ, नींदों में खो रहा हूँ, क्यों गुदगुदा रहा है, ओ Subh KE Sitare. क्यों इतना डर रहा है, क्यों मुंह उतर रहा है, क्यों थरथरा रहा है, ओ Subh KE Sitare. आ मैं गले लगा लूं, साथी तुझे बना लूं, तू दिल लुभा रहा है, ओ Subh KE Sitare.
सफ़ा नंबर एक सौ पाँच।
मानी याद कीजिए।
जलवा,
चमक, रौनक, नजारा।
जी लुभाना मुहावरा,
अच्छा लगना, जी को भाना।
मंजिल,
ठिकाना, वो जगह जहां मुसाफिर पहुंचना चाहता हो।
सिमत,
तरफ।
झिलमिलाना,
झिलमिल करना, रह रह कर चमकना।
खतर,
डर, खतरा।
दमभर,
बहुत थोड़ा वक्त, जरा देर।
समा,
मंजर।
मुंह उतरना मुहावरा।
दुखी होना, उदास होना।
सोचिए और बताइए।
एक, इस नज्म में शायर किससे बात कर रहा है?
दो, सुबह का सितारा किस तरफ जा रहा है और उसकी मंजिल कहाँ है?
तीन, सुबह के सितारे को किस बात का डर है?
चार, सूरज के आने का क्या मतलब है?
पांच, सुबह का सितारा क्यों मुस्कुरा रहा है?
छः, इस नज्म में ज़माने को खामोश और बेहोश क्यों कहा गया है?
सात, सुबह के सितारे के थरथराने की क्या वजह है?
आठ, शायर सुबह के सितारे को क्यों गले लगाना चाहता है? सफ़ा नंबर 106।
यहाँ दिए हुए अल्फाज और मुहावरों को अलग-अलग कीजिए और उन्हें जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
जलवा,
जी लुभाना, सिम्त,
मंजिल, झिलमिलाना,
मुंह उतरना।
कीजिए।
इस नज्म को बार-बार बुलंद आवाज से पढ़िए और याद कीजिए।
गौर करने की बात।
ओ सुबह के सितारे, इस मिसरे में ओ हर्फ निदा है। हर्फ निदा उस लफ्ज को कहते हैं जिससे किसी को पुकारा जाए। ओ की तरह लफ्ज ए भी हर्फ निदा है। ख्याल रहे कि ओ और ए हमेशा इस्म से पहले बोले जाते हैं।
सुबह होते ही आसमान से सारे सितारे गायब हो जाते हैं, सिर्फ एक सितारा चमकता हुआ नजर आता है। इस नज्म में शायर ने बड़े दिलकश अंदाज में बयान किया है कि सुबह के सितारे को देखकर शायर के जहन में कैसे कैसे सवालात पैदा होते हैं।
इस नज्म में लफ्ज मेहमा आया है। ये लफ्ज मेहमान के लिए इस्तेमाल हुआ है और दोनों तरह से सही है।
अभी आप सुन रहे थे Apni Zaban भाग एक का सोलहवां सबक। इसके बाद सबक सत्रह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.